हेलो क्लास नाइन्थ स्टूडेंट्स आज हम लोग एक बहुत ही खूबसूरत कविता जो कि सुब्रमण्यम भारती की लिखी हुई है और ये असल में तमिल में लिखी हुई थी, जिसको बाद में ट्रांसलेट किया गया ए के राम, रामानुजन जो कि एक कवि हैं, राइटर हैं, उन्होंने इसको ट्रांसलेट किया तमिल भाषा से इंग्लिश में। और ये विंड शब्द का अर्थ आप समझते ही हो, इसका मतलब होता है हवा। देखिए थोड़ा सा इंट्रोडक्शन में क्या लिखा है उन्होंने। The wind blows strongly and carries a lot of destruction how can we make friends with it तो सवाल ये उठता है कि हवा जो है वो जब बहुत तेज़ बहती है तो बहुत सारा विनाश का वो एक विनाश का कारण बन जाती है। तो कैसे हम हवा को अपना दोस्त बना लें, इसके बारे में कवि ने सुब्रमण्यम भारती ने इस कविता में लिखा है। बहुत ही खूबसूरती से उन्होंने जीवन के दो पहलुओं के बारे में हमें बताया है और कैसे हम हवा को अपना दोस्त बना सकते हैं और कठिन परिस्थितियों को कैसे झेल सकते हैं, उसका सामना कैसे कर सकते हैं और फिर उससे उसको सम परिस्थिति से पर काबू कैसे पा, पा सकते हैं, इसके बारे में कविता में बताया गया है। Wind comes softly. Don't break the shutters of the window. Don't scatter the papers. Don't throw down the books on, on the shelf. There, look what you did. You threw them all down. You tore the pages of the books. You brought rain again. You are very clever at poking fun at wiggling. Frail, crumbling houses, crumbling doors, cr- crumbling rafters, crumbling woods, crumbling bodies, crumbling lives, crumbling hearts. The wind God winnows and crushes them all. He won't do what you tell him. So come, let us build strong homes. Let us join, uh, let us join the doors firmly. Uh, practice to firm the body. Make the heart steadfast. Do this, and the wind will be friends with us. The wind blows out weak fires. He makes strong fires roar and flourish. His friendship is good. We praise him every day. ये तो हुई आपकी कविता।
देखिए इसका भाव क्या है, अर्थ क्या है वो देखिए। विंड कम सॉफ्टली, हवा तुम धीरे आओ। Don't break the shutters of the window. आपने देखा होगा जब बहुत तेज़ हवा चलती है तो आप देखा होगा अपने अपने घरों में आपने जल्दी जल्दी आप खिड़की बंद कर देते हैं। नहीं बंद करेंगे तो क्या होगा, हवा के झोंके से खिड़की ज़ोर ज़ोर से टकराएगी और हो सकता है खिड़की का पल्ला जो है वो टूट जाए। और जब तेज़ हवा चलती है तो क्या होता है, डोंट स्कैटर द पेपर. हवा को कह रहे हैं कवि कि इतनी तेज़ मत चलो कि सारे पेपर बिखर जाएँ। हवा से क्या होता है, पेपर सारे उड़ जाते हैं। Don't throw down the books on the shelf. और बहुत तेज़ हवा होती है तो जो शेल्फ होता है, बुक शेल्फ, जिस पे आप किताबें रखते हो, वहाँ से भी किताबें नीचे गिर जाती हैं हवा के झोंके से। There look what you did, you threw threw them all down. देखो देखो तुमने क्या किया, तुमने क्या किया, सारी किताबों को नीचे गिरा दिया। You tore the pages of the books. और नेचुरली जब आपकी बुक यहाँ वहाँ से गिरेगी तो पेजेस भी फट जाएँगे। You brought rain again. और देखो तुमने इतनी तेज़ हवा चली, इतनी तेज़ चल रही हो कि तुम्हारे साथ बादल आ गए और बारिश होने लगे। You are very clever at poking fun at weakling. तुम बहुत चालाक हो, तुम कमज़ोरों का बहुत मजाक उड़ाती हो। आपकी खिड़की अगर मजबूत रहेगी तो उसका डोर बंद रहेगा तो कभी भी कोई हानि नहीं पहुंचेगी। लेकिन अगर कमज़ोर खिड़की रहेगी, उसमें सिटकिनी आपने नहीं लगा रखी और आपने आपकी खिड़की जो है कमज़ोर है, हवा के झोंके से हिल डोल रही है, तो स्वाभाविक है वो टूट जाएगी। तो पोइट कहते हैं कि तुम बहुत चालाक हो और क्या करते हो, कमज़ोरों का मजाक उड़ाती हो। फ्रेल क्रम्बलिंग हाउसेज, जो कमज़ोर दीवारें हैं उसका घर हैं उसका मजाक उड़ाती हो। क्रम्बलिंग डोर, जो हिलते डुलते कमज़ोर से दरवाजे हैं, आपने दे, आपने देखा होगा जो दरवाजे थोड़े ढीले ढाले होते हैं वो जब तेज़ हवा चलती है तो ढक ढक की आवाज़ उससे आती है। एंड क्रम्बलिंग क्रम्बलिंग राफ्टर्स, और टूटी हुई जो ये होती हैं नावें होती हैं, उसको भी तुम हवा के झोंके से क्या होता है, उसको बहुत हानि पहुंचती है। क्रम्बलिंग वुड, जो पेड़ कमज़ोर होते हैं, जंगल कमज़ोर होते हैं, हवा के झोंके से वहाँ से पेड़ उखड़ जाते हैं। क्रम्बलिंग बॉडीज़, जो लोग कमज़ोर होते हैं वो झेल नहीं पाते इसको। क्रम्बलिंग लाइफ्स, यहाँ तक कि जो कमज़ोर ज़िंदगियाँ होती हैं वो भी टूट जाती हैं। देखो कवि जो है धीरे धीरे टूटने वाली चीज़ों से इंसानों तक पहुँच गए, है ना, कि जो कमज़ोर होते हैं बड़ी आसानी से वो टूट जाते हैं और जो ताकतवर होते हैं वो टिके रहते हैं।
क्रम्बलिंग हार्ट्स, जो लोग कमज़ोर होते हैं दिल से, वो टूट जाते हैं। उस पर कोई भी बाहर से चोट पहुँचा देता है, या तो विंड एक उदाहरण है, कोई भी चीज़ जो है उनको चोट पहुँचा सकती है। The wind god winnows and crushes them all. जो हवा के देवता हैं, वायु देवता, वो क्या करते हैं, वो विनो करते हैं। विनोइंग आप समझते हो ना, जब गेहूँ खेत से काटा जाता है तो उसके बाद क्या होता है कि उसमें बहुत सारी फूस होती है, फूस बोलते हैं हम लोग उसको, जब गेहूँ गेहूँ का जो छिलका होता है वो, तो क्या होता है, जो किसान होते हैं, आपने देखा होगा, आपकी इसमें देखिए बुक में बना भी है ये फ़ोटो, ये देखिए, इसको विनोइंग कहा जाता है। उसमें क्या करते हैं, पुरुष या महिलाएँ जो होते हैं, एक सूप होता है, सूप जैसा बड़ा सा इसका बांस के, बांस का बना हुआ होता है, और उससे क्या करते हैं, गेहूं को नीचे गिराया जाता है ऊंचाई से। और जब गेहूं को नीचे गिराया जाता है तो गेहूं के दाने तो भारी होते हैं, लेकिन वो फूस जो उसका छिलका जो होता है बहुत हल्का होता है। तो जब हवा चलती है तो क्या होता है, छिलके को उड़ाकर किनारे कर देती है और गेहूं ठीक सामने में गिर जाता है, और तब जो किसान होते हैं उनको अपना गेहूँ छांटने में आसानी होती है। तो कभी कहते हैं कि जो तेज़ हवा होती है ना, वो क्या करती है, वो विनो करती है, विनो करती है ना, मजबूत को तो छोड़ देती है, किनारे कर देती है, और जो कमज़ोर होते हैं उनको क्रशेस देम ऑल, उनको क्रश कर देती है, तोड़ देती है। He won't do what you tell him. कोई भी जो हवा होती है, तेज़ हवाएं, वो वो नहीं करेंगी जो आप उनको बोलोगे। आप उनसे ये कहोगे कि अरे मेरा घर कमज़ोर है, उसे मत तोड़ो, तो ऐसा नहीं होगा, वो फिर भी अपना काम करेंगी। So come let us build strong homes. तब क्या है, एक ही उपाय है, वो ये कि आप अपना घर मजबूत बना लो ताकि उस पर तेज़ हवा का असर ना पड़े। Let us join the door firmly. और दर, दरवाजे का जो जोड़ होता है, जिससे दरवाज़ा खुलता बंद होता है, जिसको हिंजेस कहते हैं, है ना, वो उसको आप मजबूत रखो, और दरवाजे के सिटकिनी जो है वो मजबूत रखो। तो क्या होगा, आप अगर अच्छे से दरवाजे को बंद करके रखोगे तो हवा का कोई असर उसके ऊपर नहीं पड़ेगा। तो जॉइंट जो है डोर के, उसको फर्म बनाओ, practice to firm the body, उसी तरह से शरीर को मजबूत बनाओ ताकि कोई उसके ऊपर चोट ना पहुंचा सके। आपने देखा होगा बहुत सारे लोग छोटी सी बात बोलने पर भी दुखी होने लगते हैं। तो ऐसा शरीर नहीं होना चाहिए आपका, ऐसा मन नहीं होना चाहिए इतना कमज़ोर कि किसी ने कुछ कह दिया और आप घबरा गए, है ना, और रोने लग गए। तो अपने शरीर को भी मजबूत बनाओ। Make the heart steadfast, दिल को मजबूत बनाओ। Do this and the wind will be friend with us. अगर आप ये सब काम कर लो, करोगे तो ये विंड जो है, बाहरी हवा जो है, वो आपको आपकी दोस्त बन जाएगी, वो आपको कोई हानि नहीं पहुँचा सकेगी। The wind blows out the weak fire. आपने देखा ही होगा, जो कमज़ोर आग होती है, वो थोड़ी सी आग जो होती है उसको हम हवा से बहुत बचाते हैं। क्यों? क्योंकि हमें पता है कि तेज़ हवा का झोंका अगर आएगा तो वो बुझ जाएगा आग। लेकिन आपने देखा होगा कि जो स्ट्रॉन्ग फायर्स होती हैं, जो तेज़ आग होती है, जंगलों में जब आग लग जाती है, हवा जब हवा का जब झोंका आता है तो और तेज़ से वो जलने लगती हैं। तो क्या होता है, हवा जो है स्ट्रॉन्ग फायर को और भी बढ़ाने में मदद करती है। His friendship is good, उसकी दोस्ती बहुत अच्छी है। We praise him every day, और इसलिए हम उसकी तारीफ़ करते हैं। वो हमें सबक सिखाती है। क्या सबक सिखाती है? कि अपने आप को मजबूत बनाओ। अगर आप मजबूत बना लोगे अपने आप को तो आपको कोई भी बाहरी चीज़ हानि नहीं पहुंचाएगी। विंड तो कवि ने एक उदाहरण दिया है, है ना। तो आपको इस बात को ध्यान रखना है कि न सिर्फ पोएट जो हैं वो हवा की हवा के बारे में बताते हैं, हवा की तारीफ़ करते हैं और वो ये बताना चाहते हैं कि हवा जो है हमें बहुत कुछ सिखाती है। क्या-क्या सिखाती है वो हमने कविता में पढ़ा कि आप अपने आप को अगर स्ट्रांग बनाओगे तो हवा आपको कोई हानि नहीं पहुंचा सकेगी। तो ये तो पोएम है जो कि सुब्रमण्यम भारती द्वारा लिखी गई है। बिल्कुल सिंपल सी पोएम है, कोई राइमिंग इसमें नहीं है, है ना। और हवा को का पर्सोनिफिकेशन कर दिया गया है, है ना। हवा को एक इंसान के रूप में दिख, दिखाया है कवि ने, क्योंकि वो उससे बातें कर रहे हैं। Don't break the shutter. हवा जो है वो कोई हाथ थोड़े ही होता है उसका जिसको जिससे वो पकड़ कर तोड़ देगी आपके दरवाजे या खिड़की को, है ना। तो इंसान के रूप में उसे दिखाया गया है। तो आप कह सकते हैं कि विंड को को पर्सोनिफाई किया गया है इस पोएम में। बाकी राइम स्कीम तो कहीं भी नहीं है इसमें, है ना। और आप अच्छे से पोएम को पढ़िए और देखिए और सुनिए, वीडियो को अच्छे से देख के समझ जाइए, समझिए पोएम का क्या अर्थ है। और उसके बाद बहुत आसानी से आप इससे रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन आंसर कर सकेंगे। और इसको लाइक और सब्सक्राइब भी कीजिए वीडियो को और शेयर भी कीजिए ताकि ज़्यादा से ज़्यादा बच्चे इसे देखें, सुनें और पोएम को समझें भी। Thank you very much.